PM's Care for Children Scheme 2021 Ministry of Finance, Government of India एक नई स्कीम लेके आई है PM Care Funds से PM's Care for Children Scheme 2021 कोरोना महमारी के दुरान अगर किसी बच्चे ने जिसकी आयू 18 साल से कम उम्र की है और इस बच्चे ने 11 मार्च 2020 से लेकर 31 दिसंबर 2021 के बीच में अपने दोनों माबाप को खो दिया है या हो सकता है एक बच्चे का पहले से ही एक माँ अथवा पिता नहीं थे तो अब कोरोना महमारी के दुरान 11 मार्च 2020 से लेकर 31 दिसंबर 2021 के बीच में इसने अपने दूसरे मा अथवा पिता को भी खो दिया है अपने बचे हुए मा अथवा पिता को भी खो दिया है अब इस बच्चे के दोनों माबाप नहीं रहे हैं तो ऐसे बच्चों की सुरक्षा के लिए PM Care Fund से एक खाता खुलवाय जाएगा इस बच्चे के नाम पर जिसे PM's Care for Children Scheme 2021 का आगया है सबसे पहले एक खाता खुलवाय जाएगा उस खाता खुलने के एक महीने के अंदर अंदर PM's Care Fund से एक धन राशी एक वन टाइम लंपसम कॉंट्रिब्यूशन इस बच्चे के खाते में डाला जाएगा और यह स्कीम एक्टिवेट हो जाएगा जब यह बच्चा अथारा साल की अपनी उम्र पूरी कर लेगा तो इस बच्चे के खाते में एक दस लाख रपे का कॉर्पस त्यार होगा इस खाते की सुरक्षा के लिए बच्चे के साथ ऐस एक जॉइंट अकाउंट होल्डर हो शहर का डिस्ट्रिक मेजिस्ट्रेट जॉइंट अकाउंट होल्डर होगा PM's Care for Children Scheme 2021 के effective implementation के लिए beneficiaries को identify करने के लिए इस scheme की overall governance administration के लिए Ministry of Women and Child Development को एक nodal office बनाया गया है तो अगर आप ऐसे किसी बच्चे को जानते हैं जिसके कोरोना महामारी के बाद कोरोना महामारी के दोरान अब दोनों माबाप नहीं रहे और इस बच्चे की आयू 18 साल से कम अवदी की है तो आए ऐसे एक बच्चे को उसका भविश्य उज्वल बनाने के लिए ये खाता खुलवाने के लिए हम उसकी मदद करें उसको जागरूप बनाएं उसकी मदद करें ये खाता काम कैसे करगा मैं आपको उधारन देता हूँ माल लीजिए एक बच्चे के आयू आज केवल 4 साल की है अभी इसे 18 साल कूरा करने में 14 साल बाकी है तो इस PM केर फंड से आज एक कैल्पूलेशन के अधार पर 3,56,000 रपे PM केर फंड से एक वन टाइम कॉंट्रिबूशन इस बच्चे के खाते में ड़ जाएगा जब ये बच्चा 18 साल पूरा करेगा तो इसके खाते में 10 लाख रपे बन चुके होंगे 18 साल पूरे करते ही अब ये बच्चा इस एकाउंट को इंडिपेंडेंटली ओपरेट कर सकता है नबर वन नबर टू 18 साल से इस स्कीम पर इस 10 लाख रपे पर उसे मंतली बेसिस पर ब्याज मिलेगा और जब ये बच्चा आज कब तक मिलेगा जब तक ये बच्चा अपने जीवन के 23 साल पूरे करता हूं 23 साल पूरे करने पर इस खाते में जो भी धन राशी खड़ी होगी वो इस बच्चे को दे दी जाएगी और ये स्कीम यहां पर बंद हो जाएगी So this is PM's Care for Children's Scheme 2021 यह सच मुझ में बहुत अच्छी स्कीम है मुझे लगता है इसमें केवल एक ही कमी है कि यह स्कीम ऐसे बच्चों के लिए बनी है जिसने अपने दोनों माबाप को खो दिया है मुझे लगता है यह स्कीम और प्रभावी हो सकते थी यदि यह किसी भी एक माबाप के कोरोना महामारी में ना रहने करन ऐसे बच्चों को भी इसका लाब मिलता जिनके एक माबाप अभी है या एक माबाप ऐसे है जो भी इतना sufficiently कमा नहीं सकते दोनों माबाप का ना होना जो यह शर्थ है वो इस कीम को कहीं न कहीं थोड़ा सा कम प्रभावी बनाता है बट इसके बावजूद सरकार ने जो सोचा होगा वो सच मुझ में एक बड़े लेवल पर अच्छा ही सोचा होगा तो आप भी अगर किसी ऐसे बच्चे को जानते हैं जिसने अपने दोनों माबाप को खो दिया है तो आईए इस बच्चे का हाथ पकड़े इस बच्चे का भविश्य उजवल बनाने के लिए इस बच्चे का ये खाता खोलने में हम इसकी मदद करें है झाल्श लख थाद कि समग्च लाद लॉप जैए ऊिए च